आप बनाओ ना हिंदु अगह लडगा ब्यार कर रहा है तो लड़का बने रिल्ड फूलियर को सस्थना 1952 अश्पाव इंध के फिल्म केश ने आपको बहुआको 50 फिल्म ये रखिवी प्वहिं अच्छी एच्छी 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 एच्छ तो यह ऐसी जिस्थर्स और धर्मा तरहन होते हैं तो रुपना चाहिए तो रुपना चाहिए तो अधर श्रमा का काम किस चाहिए अच्छा है और कम इन वेल सप्काइचा है रेटिंग कहा है पांच बेसे आपकी फिल्म को लेकर है इसे रेटिंग निये सकता हूं बट देख स है पुस्ट मीस आपकी करते हैं चाहिए अच्छा मात्यु इस फिल्म स्ट इलक रिख विए अच्छा मुझे लगता है कि श्करों इसा से रिख काम किया है उनके उनके आपना पिपूल साग पॉलिए उनके लिए बहुत हो बदाएं मैं किया हो कि अखाना कि और आखाया में मुझे लगता है अमेजिंग हम जेतना सोचते हैं उससे कई गुना बढ़िया मुझी है तो मुझे पता है इन चीज के बाड़े में यह सारी जो है इसमें बहुत जबरतस्त काम किया है और मुझे लगता है कि रेक्टर सर को एस्पेसाल थाइंस देना चाहिए उन्हें उन्हे ऐन 1-6 सब्सक्राइब करें अब車ओ ऐसे को बसक्राइब मुझे बइखते है और यूज यह ज्यादाव यहादा पिक्चर को देखना एक पक्चर और एसकि और मॉण गड cares इसे डिरेक्टर सार और विबुल साह को उनको बहुत बहुत बदाई धन्यवाद कि उन्होंने एक ऐसी अच्छी मूवी बनाई है और हमें दिया है शुक्री अच्छी बहुत अच्छी है रियल स्टोरी पर है इससे अभी भी लोगों ने सबक लेना चाहिए लड़कियों लो उक्ता समाज में क्या है इसका हम सोच भी नहीं सकते ऐसे Qué हो रहा है हम सही में एकदम सुन हो गए देखके मतलब हम तो समझते हैं कि हम सब भाई-चारे से रहते हैं हमारे सब भाई-भाई है इस चक्कर में हम कितना कुछ उलच जाते हैं और कब उलच जाते हैं ये हमको पता भी नहीं चलता है और उलजाने वाले उलजाते रहते हैं और हम उलज जाते हैं उसमें बहुत ही कठिन समय है सबने सीखना चाहिए उससे सबक लेना चाहिए लड़किया ही नहीं सब अन्मैरीड मैरीड लड़के जो भी है मैं सबने देखना चाहिए उस सबक लेना चाहिए इस पर है यह पिच्छर को आपदर निटेश राणे ने टैक्स प्री करने की दिवांड की थी लेकिन महरास्तर गॉवर्मेंट ने किया नहीं है मैं महारास्ता गॉर्मेंट से निवेदेन करता हूँ कि इतनी अच्छी फिल्म है टाक्स प्री करना चाहिए इसको और सभी के लिए देखाना चाहिए आज इसकी बहुत जरूरी है यह पिक्चर सबको देखने के सबड़ी जरूरी है सबको अलर्ट होना चाहिए इससे बस और कुछ नहीं करना है सुन नहीं होगे देखके लिए आपने देखी क्या को नहीं चाहिए मैंनम अधुस्वन देशा है विर ऐसा मेरता हूं बोलिए कैसी लगे आपको पिक्चर के लिए पिक्चर ऐसा तो औरल ऐसा कॉंट्रोवर्सल है इसमें बहुत सारे डायलोग जो है और पिक्चर के लिए मुझ का रहliter है कि खागा नहीं करता हिए माबबक को है नियुक्षे क्लिये मया बजती मत वे प्रेंस सची घटनापरें नहीं को यह अविनेस के बराबर है इतने जो दिखाया है उता थर्टी टू तुगन गल्सिंग है वो फैक्त है कि पता नहीं है तो गलत है अगर वोता है तो गलत है एक्चली यह जो नेसल स्कुर्टे के लिए खत्रा है यह जो अगरे हैं वान तैम वह थीक है है वह जो बहुत अच्छी है और उस पर एक्टिंग की बात में तो बहुत सही है पर वो एक रियालिटी स्टोरी है तो हमें उसे एक एंटेटेंबंट के लिए नहीं एक रियालिटी पर्वस भी लेना चाहिए इन सेंस की आप देखिए की एक्टिंग में हो गया रहा है खासकर एक केलरा में हो रहा है तो केला के गवर्मेंट को सब्सक्राइब करना चाहिए यह मूवी देखने के बाद और मेरे खासकर रिक्वेस्ट रहेगा कि पैरेंसे जो आजकल के पैरेंस अपने बच्चों जैसे में मूवी में डालोग कि अपने डालोग आता है कि उसमें उनका कहना है कि आपको आपने मुझे अपने धर्म के बारें बताया क्यों नहीं तो एक तरीके से रियालिटी लगा कि आजकल के पैरेंस और सब भी सब भी सिर्फ पैसे की पीछे भाग रहे है तो अपने बच्चों को बता रहे कि लाइ यह क्या होता है तो अगर आप इंडीन है तो अगर आप नहीं खुद को नहीं मालों में पTa करें और पता करने चाहिए है ज़ए मुझे को इसका ग्यान दे दोनों गयान होता जरूरी है बहुत जरूरी है कि शास्त्र में से यहीं पैसा कि इवीं कि वह पीरफ श्रुच्छ और सबको जागरुकता फैलाने के लिए मुवी देखनी चाहिए थैंक यू अधा शर्मा का परफॉर्मस तो एक्दम नेक्स्ट लाइवल था मुझे बहुत अच्छा लगा मुझे लगा कि इस रोल में बहुत जान डाली है उन्हें बहुत अच्छी एक्टिंग किया है अधा अधार में सुनने में कि यह कोई गवर्मेंट इसको बैंड लगाना चाहते है पर यह मुवी एक रियालिटी है और यह एक्टिंग से मतलब यह एक्टिंग के लिए नहीं देखिए किसी धर्म प्रडिकुलर को टार्गिट नहीं कर रहा है जो जिसके जो करेला में जो है और जब ही हो भी रहा है उनके बारे में सोचना बहुत जरूरी है उस इस से मुवी बहुत सही है और सब को यह देखनी चाहिए और इस पर वर्क भी करना चाहिए अब यह दिमांड मतलब डिमांड हम एक कहने से कुछ नहीं होना आला है गवर्मेंट को अगर गवर्मेंट इस चाहिए तो इस पावर का यूस करें और चाहिए तो अभी अगर अगर चाहिए तो गवर्मेंट को बहुत एक्टिवली पता करना चाहिए कि कोन-कोन फसा हुआ है उसकी तरफ उसको वर्यस्क्यू करने के लिए पूरी 100% जान डालने चाहिए इंडिन गवर्मेंट को अब कि लूत को बहुत ही अच्छी है था केलरा स्टॉरी मैं चाहता हो कि हिंदुस्तान में जाते से जादा लोग इसको देखे और मैंने यह वी सुने तो मैं चाहता हूं जादा इसको थेटर मिलने चाहिए और हमारे हिंदुस्तान में हर एक बंदा एक बार इस फिल्म को जरूर देखें कि हिस्ता ऐसा है केरला जहां पर यह सब हो रहा है 32,000 गर्ल्स मिसिंग है और हिंदुस्तान में किसी को फर्क नहीं बढ़ रहा है अधा शर्मा की जो एक्टिंग है ने इससे पहले उनकी फिल्म देखी है तो नॉर्मल फिल्में देखें वो और अपने पर्फॉर्मस बाइस सुपब बिरियंट पर्फॉर्मन और उनकी जो एक्टर्स है साथ में सुपब सब्सक्राइब को जरूर देनी चाहिए और मैं अगर आप रेटिंग के बात करेंगे तो मैं आपको बता तो 5.5 एंग जो दिखा रहे हैं जो दिखा रहे हैं वही हो रहा है पर दिखाया है यहां एक कर्दार को देखें हैं इत्यु कहानी दिखाया इसक अलावते बड़िया उने काम किया उसके अलावर जितनी बिलर्क्यां थी इसमें चाहिए इस हो प्रिशन लड़किया गरेक्टर कर रही है यह दूसरी लगी का यह चोटे से सीन के लिए बेगर एक लड़की आई है उन सबने अपने कर्दाब को बहुत ही अच्छते नहीं करना चाहिए कि हमारी वज़र से हमारे माबाप के साथ की कुछ भी गलत हो सकता है तो आप अपने बारे में इसाम भी मीशिक सोछ कर रहे हैं तो आब उस चाहए इसे उसे हट के आष्टा सी अगर आप उसका दूसरा पार्ट देखो तो गलत भी है, मेरे सामने गलत एक जंबस भी है, और मैं ये बात मानती हूँ कि आप इंसान देखके काम गरो, ये रिलीजन देखे जो आपको पहले ही धरम चेंज करना और ये सब चकर्णा दिखा रहा है, तो कैसे बिलीब कर सकते ह आप बनाओ न हिंदू, अगर लड़का ब्यार कर रहा है, तो लड़का हिंदू बने ना, मुस्लमाल अगर चाहता है वह उसको ब्यार करना है, वो लड़की से बहुत प्यार कर रहा है, तो बने, उसकी बुरी फैवली हिंदू बने, जाए मंदिर में, मैंने तो नहीं जाते हैं, जो मज़िद भी जाते हैं, तो प्यार दोनों तरफ से होता है, एक तरफ से मत लो हमीशा है, तो प्यार दोनों तरफ से होता है, जो वहां पे होता है, आजकल फिर भी कम है, लेकिन वहां पे तो आज भी है, हम अकसर फिल्मों में देखते हैं, न्यूस में भी द लड़कियों के लिए कुछ है ही नी बहुत बाउंडेशन है इवन मेरी कई दोस्त है यहां पर जो मॉटल्स लग रहा है जो अफ़ानिस्तान से आगे यहां पर कहते ही कि हम इंडिया में बहुत सेफ पील करते हैं मतलब वो अपनी देश से अजादा थे सेफ इल यहां पर कर रही है तो कितनी बड़ी बात है इंडिया तो इस चीज में बहुत अच्छा में तो मानोंगी कि हमारा देश तो बहुत अच्छा है इस मामले में लेकिन हमारा देश अच्छा है उसस अच्छाई का फायदा ना तो यह मुझे बहुत अच्छा नहीं बहुत ज्यादा बट जो वहां के लोग करते हैं वो दिखाया है रेटिंग के लेगी पांच पीस अगर दिना चाहे हैं आप दोरों में देखिंग है किया कुछ कहना चाहें कि के बारे में सिर्फ एक ही कहना चाहूंगा कि 10 साल में अगर 32,000 के साथ अगर ऐसा कुछ हुआ है और हुआ ही है 100,000 पसेंट हुआ है तो यह बहुती सर्मनाक और बहुत बड़ा क्राइम है यह और केडला की सरकार अगर 10 साल में भी अगर नहीं सीख पाई है तो मैं एक ही चीज़ कहना चाहूंगा कि वो इस पिक्चर को एक बार द ऐसा इग्जैटली कोट में भी यह सवाल गया है चाहे दस के साथ हो चाहे एक के साथ हो निकिल वर्ड फिर वहीं आएगा ना गुनाह तो गुनाह होता है अगर हुआ है तब यह यहां तक पहुँचा है बहुत गवर्मेंट ने बैंड करने की कोशिश की इस पिक्चर को मत बैंड करने का मांग उठा कोट तक जा चुका है निकल कोट ने भी इसको बैंड नहीं किया तो कुछ तो कोट भी सोच कर इस पिक्चर को चलने दे रही है तो थांक्स कहना चाहूंगा सभी लोगों को जिन लोगों इसके साथ काम किया और डारेक्टर को तो खास तोर से मैं मैं सल्यूट करना चाहता हूं आज सर बहुत अच्छा डाइडेक्ट किया और राइटिंग किया और कहानी एक नंबर ती सर रियल्टी बेसिक पर बनाई गया मूबी बहुत अच्छी मूबी है सर बहुत अच्छी एक नंबर पॉफरमेंस थी सर पूरी पिक्षर में बतारो ना तू एंदा हाफ आवर की पिक्षर है और धाई घंटे में एक बार भी इसक्रीन से पलक तक नहीं जपकिये ऐसी पिक्षर है और चाहे लड़की हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो बत अगर गलत हुआ है तो रियालिटी में बहुत सर्म की बात है सबको देखनी चाहिए सर देखनी चाहिए मैं उनको सिर्फ एक ही चीज कहना चाहूंगा कि कॉंट्रोवर्सी करने से पहले एक बार आईए और देखिये हो सकता है शायद अगर उनकी बेटी यहां पर होती है इस हालात से अगर उनकी बेटी गुजरी होती है उनका पडिव लिजान को इसमें कहीं कुछ नहीं किया गया है और लिजन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई एजेंडै नहीं है रिलिजन का खास था से ठीक है बट अगर एगर डिया लीटी में जो गलत है ofसोई साफ ठीसी बात और सभात धर्ञ पर्वरतन क के टाइम पर रेयालिटी में माइंड तो पुरा डिस्टॉप्लिप करते हीं यह लोग सब्सक्राने 가 कि real में अगर कोई चीज है ऐसा तो जो चल रहा है आज गैट में और ये जवाना अभी आपको और ऑगा अबस्याना हुए आप मूवी-बहूत अच्छा ए और और कहानी एक नमबर थी तो प्रिक्षर को देखने के लिए आना चाहिए और कुछ भी हो बस एक बार पिक्षर को जरूर देखो करेला स्टोरी देखने के बाद आख में आसू भी आगे एक हिंदू यूदी को धरम परिवर्दन करके कितनी यातनाय भोगनी पड़ती है और कितनी नर्की जिंद्गी से वो गुजरती है वो बड़ा ही दर्दनाग है हाँ ऐसा लग रहा है पहले इसी पिक्चर नहीं बनी है कस्वीर फाइल से ये सुरू हुआ और कस्वीर फाइल में भी लोगों ने जो नहीं पता था वो पता चला हाँ आज केरला के 20 स्टोरी सभी को नहीं मालूम है वहां के रहने वाले को मालूम हो गता समाज में सही चेंज़ लाने का काम करती है क्या लोगों देखिए एक सबक सिखाया गया है कि नए बच्चे जिनको दुनियादारी का पता नहीं है वो भोलेपन का सिकार होते हैं प्यार में अंदे होते हैं और उन्हें आगे का पता नहीं होता है तो वो गलत काम के लिए चालू हो जाते हैं ये भी शाय दिखाया है कि बहुत जल्दी किसे पर ट्रस्ट तो कभी नहीं करना दे जब एक बात और मेरे दिमाग में है कि युनिवर्सिटी में जो लड़किया पड़ती है वो किसे इतने भोलेपन का सिकार हो जाती है लेकिन फिर दूसरा माइंड कहता है कि इसको प्यार ब देखनी चाहिए और सबक लेना चेगे अधार किए अधिशन बहुत अच्चा है लिखावाटे मने जो पटकता लिखिये बहुत अच्छी है और डेक्शन जो है वह बहुत अच्छा स्टोरी जो है वह खुद तो जन्म नहीं लीए कहीं कहीं कोई घटना बना बनी है तो यह पिक्टर बनी है कि आपकानिस्तान का और बलूचिस्तान का जो पाहड बगेरे और वहां जो गाड़िया दोड़ाते हैं वह सीन बड़े अच्छे लगे और नेच्रल लगे कि आपने सुना था भादों में जो फिल्म में दिखाया है कि आपने पहरी बार यह सब देखे हैं अभी खुदा गवा पिक्टर आया था तो हम इसा बच्चन अफगानिस्तान से आता है तो यह पहाड नदी नाला वहां से कूद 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 के आता है वैसे इसमें भी सीन बत तो हम देखी है देखी है जगजोर कर रख देती है आपको सुदिप्तो सेंद का डिरेक्शन टॉप नौच है विपल अमुर्टलाल जी अमुर्टलाल शाह जी को सलूट है कि इतने सेंसेटिव टॉपिक पर फिल्म मनाने की उन्होंने हिम्मत दिखाई है बहुत ही अमेजि सुदिप्तो सेंद का बहुत ही अमेजिंग डिरेक्शन है सुदिप्तो सेंद का टाइट रख थे हैं पूरी स्क्रिप्ट को शरुवाद से लेकर एंड टक आपको एक सीन या एक शॉट ऐसा नहीं लगेगा जो आपको लगता है कि यह अन्नीड़ है या अन्वांटे यह इ कास्टिंग वन अफ थे हाइलाइट से एंड एवर्रीवन इस ड़न देर जॉब सुपर्वली वेल अदाश अर्मा जी जो है हम उनको देखते आया है हमेशा पहले बहुत सुंदर है और बहुत सरी फिल्मों में काम कर चुकी है बट ऐसा जो मीटी रोल जिसे कहते हैं वह उ तरीके से किया है 80% of the time screen पे वह दिखती है fabulous performances भर भर के आके देखनी चाहिए एक बार नहीं दो बार देखनी चाहिए चार स्टर थाइंक यू सो मज़ों